BJP विधायकों की तोड़फोड़ में कितनी माहिर है, ये बीते कई वर्षों की राजनीति में बार बार साबित हुआ है। Maharashtra में चुनाव से पहले भी Congress और एनसीपी की तरफ से यह आशंका जताई गई थी कि BJP विधायकों को तोड़ने की कोशिश करेगी और अब चुनाव परिणाम आने के बाद भी इन दलों का BJP पर शक और गहरा हो गया है। इसलिए जैसे जैसे सरकार गठन की घड़ी नजदीक आ रही है, सूबे में रिजॉर्ट politics तेज हो गई है और Shiv Sena भी एनसीपी और Congress के साथ खड़ी नजर आ रही है। Maharashtra में विधानसभा चुनाव के नतीजे आए 15 से ज्यादा दिन बीत चुके हैं, लेकिन सरकार गठन की तस्वीर साफ होने का नाम नहीं ले रही, जिसने BJP को बेहद बेचैन कर दिया है। इसलिए खबर है कि साम दाम दंड भेद की नीति में माहिर BJP अब सूबे में खरीद फरोख्त का खेल खेल रही है। अपने सहयोगी की हरकतों से वाकिफ Shiv Sena ही कल तक BJP पर हॉर्स ट्रेडिंग का आरोप लगा रही थी, मगर अब Congress भी BJP पर यही आरोप लगा रही है। Congress का कहना है कि BJP Shiv Sena के साथ साथ Congress के विधायकों को भी खरीद रही है। पार्टी ने कहा कि BJP ने एक विधायक को 50 करोड़ देने की बात कही है। BJP सरकार बनाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है, इसलिए Congress भी BJP के खेल को बिगाड़ने के लिए अपने विधायकों को मुंबई से दूर ले जाने की कवायद में जुटी है। बताया जा रहा है कि Congress भी उन्हें Rajasthan की राजधानी जयपुर ले जाने की तैयारी कर रही है। वहीं Shiv Sena ने भी अपने विधायकों को रंगशारदा होटल में रखा है, क्योंकि Shiv Sena को पार्टी में टूट का डर सता रहा है। एक दिन पहले निर्वाचित विधायकों संग बैठक के बाद Shiv Sena ने फैसला लिया था। साथ ही पार्टी ने मुखपत्र सामना में भी इस बात की आशंका जाहिर की थी। Shiv Sena ने लिखा था कि कुछ लोग नए विधायकों से संपर्क कर थैली की भाषा बोल रहे हैं। ऐसी शिकायतें लगातार मिल रही हैं कि पिछली सत्ता का उपयोग अगली सत्ता के लिए थैलियां बांटने में हो रहा है, लेकिन किसानों के हाथ कोई दमड़ी भी रखने को तैयार नहीं। इसलिए Maharashtra के किसानों को Shiv Sena की सत्ता चाहिए। Maharashtra की प्रतिष्ठा धूमिल करके यहाँ पर कोई राज नहीं कर सकता, इसके लिए Shiv Sena वहां तलवार लेकर खड़ी है। वहीं अब Congress भी यही आरोप लगा रही है, जबकि BJP ने इन तमाम आरोपों को खारिज कर दिया है। dblive की report.